हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं STUDY COMMERCE। और आज हम इस वीडियो में Service Marketing के बारे में पढ़ने वाले हैं। आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए क्वेश्चन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि which of the following element is are characteristics of service. आपको दिए गए ऑप्शन में से ये बताना है कि कौन सा सर्विस का कैरेक्टरिस्टिक्स है, सेवाओं की विशेषताएं हैं। एक बार मैं ऑप्शन पढ़ दे रहा हूं आपके लिए, इनटेंजिबिलिटी, इनसेपरेबिलिटी, वेरिएबिलिटी या फिर पेरिशेबिलिटी। ऑप्शंस देख लेते हैं, क्या ये एक, दो और तीन सही है, क्या ये एक, दो और चार सही है, या फिर एक, तीन और चार सही है, या फिर none of the above. Comment box में इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। वीडियो के एंड में मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर प्रोवाइड कराऊंगा with proper explanation. Service marketing को पढ़ने से पहले सबसे पहले जानते हैं कि सर्विसेज क्या होती हैं, सेवाएं क्या होती हैं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आप सब, आप सब जो इस वीडियो को देख रहे हैं सभी इस समय सर्विस को कंज्यूम कर रहे हैं। कई बार आप क्या करते हो, खाने के लिए रेस्टोरेंट जाते हो तो उसे हम क्या कहेंगे, फूड सर्विसेज। कई बार आप कोई अच्छी मूवी आती है तो आप मूवी देखने जाते हो तो उसे हम क्या कहेंगे, एंटरटेनमेंट सर्विस कहेंगे। कई बार आप बार्बर शॉप पे जाते हो बाल कटाने के लिए, जो हमारे फीमेल स्टूडेंट्स हैं वो काफ़ी रिलेट कर सकती हैं इस एग्जांपल से। तो what is services, service क्या है? Service is something that offered for sale. ध्यान रखना, सर्विस वो कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है जो सेल के लिए ऑफर की गई हो, that is essentially intangible in nature, जो कि इनटेंजिबल हो। टेंजिबल का मतलब क्या है, जिसे हम देख सकते हो या टच कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको एक कार परचेस करनी है तो आप उसे देख भी सकते हो, उसे टच भी कर सकते हो, उसे ड्राइव भी कर सकते हो, उसके बाद आप चाहो तो उस Product को परचेज कर सकते हो। लेकिन सर्विस जो है वो इनटेंजिबल नेचर का होता है, मतलब that can't be seen, tested, felt, heard और स्मेल्ड। अब यहाँ पे एक एलिमेंट ध्यान रखना, बिफोर परचेज। बिफोर परचेज यानी कि इनटेंजिबल का क्या मतलब है कि that can not be seen, tested, felt, heard और स्मेल्ड बिफोर परचेज। यानी सर्विसेज वो कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है जो सेल के लिए ऑफर की गई हो और जिनका जो नेचर है वो इनटेंजिबल है। मतलब जब तक आप उसको परचेज नहीं करोगे तब तक ना तो उसे आप देख सकते हो, ना टेस्ट कर सकते हो, ना ही फील कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने रेस्टोरेंट में जो है फूड नहीं परचेस किया तो क्या आप उसे टेस्ट कर सकते हो? नहीं कर सकते। जब तक आपने मूवी की टिकट बुक नहीं की है तब तक आप मूवी देख सकते हो? नहीं देख सकते। एक और चीज़ ध्यान रखना सर्विसेज में कि यहाँ पे ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं होती है, ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं होती है। फॉर एग्जांपल, जब आप Product के केसेस में आपने पढ़ा था कि जब कार आप परचेस कर लेते हो तो जिस पॉइंट पे आपने पेमेंट किया उस पॉइंट पे ओनरशिप ट्रांसफ़र हो गई आपके पास। लेकिन सर्विसेज में ऐसा नहीं होता है, ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं हो सकती। फॉर एग्जांपल, अगर आपने ओला कार बुक किया, आपको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाना था, ए से बी पॉइंट तक जाना था, क्या आप ए से बी पॉइंट तक जाने के बाद ये ओला कार ले सकते हो? नहीं ले सकते। यानी कि सर्विसेज में ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं होता है। तो एक बार फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ सर्विस क्या होता है। Service is something that offered for sale that is essentially intangible in nature and does not result in ownership of anything. कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, जैसे बैंकिंग सर्विसेज हैं। आप सभी बैंकिंग सर्विसेज लेते हो, आप सभी का किसी न किसी बैंक में अकाउंट होगा, चाहे वो एस बी आई हो, यू बी आई हो, इंडियन ओवरसीज़ बैंक हो, चाहे बी ओ बी हो या कोई भी एक्स वाई जेड बैंक हो सकता है। होटल की बात कर लेते हैं। जब आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हो, एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाते हो, तो आप होटल में स्टे करने के लिए रुकते हो, तो होटल सर्विसेज है। कुछ एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे होटल ताज, ओबराय या और भी सारे होटल्स हो सकते हैं। एयरलाइन सर्विसेज, आप एयर सर्विसेज लेते हो, जैसे मुंबई से दिल्ली जाना है तो आप फ़्लाइट ले लेते हो। एयर इंडिया है, इंडिगो है, स्पाइस जेट है, बहुत सारे एयरलाइन ट्रैवल सर्विस प्रोवाइडर हैं आप। वायरलेस कम्युनिकेशन सर्विसेज, आप एयरटेल, जियो, वोडाफोन आइडिया ये अलग-अलग सिम यूज़ करते हो ताकि आप कम्युनिकेशन कर सको। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। अब बात करते हैं मार्केटिंग मिक्स फॉर सर्विसेज। आपने मार्केटिंग मिक्स फॉर Product पढ़ा होगा। Product में हमने क्या बताया था आपको, फोर पीस ऑफ मार्केटिंग, जिसे हम मार्केटिंग मिक्स भी कहते हैं। उसमें मैंने आपको बताया था कि Product होता है, प्राइस होता है, प्लेस होता है और प्रमोशन होता है। ये चार तो होते हैं Product के केसेस में। हम यहाँ बात कर रहे हैं सर्विस के केसेस में कौन-कौन से मार्केटिंग मिक्स है। तो यहाँ पे तीन नए पीस बताए गए हैं, थ्री न्यू पीस बताए गए हैं फॉर दिस सर्विसेज। किसने बताया है? बूम्स एंड बिटनर ने इन द ईयर 1981, 1981 में B H Booms and M J Bitner ने सेवन पीस ऑफ मार्केटिंग बताया। एक मॉडल दिया सेवन पीस ऑफ मार्केटिंग का, जिसमें फोर पीस तो पहले के थे ही, यहाँ पे तीन एडिशनल थ्री पीस दिया गया है। कौन कौन सा दिया गया है? फर्स्ट है प्रोसेस, सेकंड है पीपल, थर्ड है फिजिकल एविडेंस।
प्रोसेस का क्या मतलब है? प्रोसेस ऑफ गिविंग सर्विसेज, किस प्रोसेस के थ्रू सर्विस प्रोवाइड की जा रही है। सर्विस हो सकता है कि स्टैंडर्डाइज हो, यानी सभी लोगों को एक समान तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड की जाएगी हो, या हो सकता है सर्विस पर्सनलाइज्ड भी हो, यानी इंडिविजुअल प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग चेंज हो गई हो। एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे आप सभी मैकडी गए होंगे तो आपने मैकडोनल्ड्स का बर्गर ज़रूर खाया होगा। तो वहाँ पे जो बर्गर बनाया जाता है उसका एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है, उसी के अकॉर्डिंग वो चीज़ें बनती हैं। दूसरा है पीपल। पीपल का मतलब क्या है? Person who is giving you the service. जो भी इंडिविजुअल या पर्सन आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा है वो पीपल के अंतर्गत आते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप बार्बर के पास जाते हो तो जो पर्सन आपका हेयर कट करेगा वो पीपल के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट है फिजिकल एविडेंस। फिजिकल एविडेंस के अंतर्गत आता है एम्बियंस। फॉर एग्जांपल, अगर आप 5 स्टार होटल में जाते हो तो आप कुछ चीज़ें एज्यूम कर लोगे कि वो सारी चीज़ें आपको मिलेगी, जैसे अच्छी सर्विस मिले, इंटरनेट अच्छा मिलेगा, या और भी सारी चीज़ें आपको खाना अच्छा मिले, ये सब सारी चीज़ें आप पहले से अज्यूम कर लोगे। एम्बियंस वगैरह है, तो ये फिजिकल एविडेंस के अंतर्गत आता है। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात क्या है कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि तीनों में से प्रोसेस, पीपल और फिजिकल एविडेंस में से सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट क्या है मार्केटिंग मिक्स का इन केस ऑफ सर्विसेज, तो वो होगा पीपल। यहाँ पे आपको ये जानना ज़रूरी है कि सर्विस क्रिएट कैसे होता है। सर्विस क्रिएट होता है with the help of two people. पहला जिनको सर्विस चाहिए वो, और दूसरा जो पर्सन सर्विस दे रहा है, यानी सर्विस को क्रिएट होता है, दो लोगों के मिलने के वजह से ही सर्विस होता है। आपको बाल कटवाना है तो आपको भी जाना होगा, और जो बाल काटने वाला बंदा है उसको भी होना ज़रूरी, तो साथ में सर्विस क्रिएट की जाती है। तो इसलिए पीपल जो है वो most integral part of marketing mix है। यहाँ पे ध्यान रखना, इंटीग्रल पार्ट है जिसे हटाया नहीं जा सकता, रिमूव नहीं किया जा सकता। तो मार्केटिंग मिक्स फॉर सर्विसेज में आपको क्या ध्यान रखना है कि 3 न्यू पीस जो दिया है वो दिया है बूम्स एंड बिटनर ने इन द ईयर 1981, और कौन-कौन से हैं? Process, people and physical evidence. ये ध्यान रखना ज़रूरी है। अब बात करते हैं Service Marketing की कि सर्विस को किस तरीके से मार्केट किया जाता है। लेकिन आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि Service Marketing इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। क्यों है? क्योंकि Service Marketing जो है वो लार्जेस्ट सेक्टर है of the world. Largest sector का क्या मतलब है कि टोटल ग्लोबल वेल्थ जो है उसका 60% सिर्फ और सिर्फ सर्विस सेक्टर से आता है।
इसलिए Service Marketing जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सर्विस सेक्टर को आप टर्शियरी सेक्टर भी कहते हैं, ये आप सभी को पता ही होगा। और पूरे वर्ल्ड में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सर्विसेज कौन है? यूनाइटेड स्टेट। कितना है? वर्थ है 15.53 ट्रिलियन यूएस डॉलर, मतलब करीब 15 से 16 लाख करोड़ रुपए इतनी की वर्थ है ऑफ सर्विस सेक्टर। तो ये बेसिक चीज़ था। अब देखिए सर्विस इंडस्ट्रीज़ भी अलग-अलग तरीके से हैं, अलग-अलग सेक्शन है, वो अलग-अलग तरीके की सर्विस प्रोवाइड कराती है। जैसे गवर्नमेंट, गवर्नमेंट भी हमें बहुत तरीके की सर्विस प्रोवाइड करती है। जैसे कोर्ट्स, आपने कंज्यूमर कोर्ट देखा होगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट देखा होगा, आपने सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ये देखा होगा। तो गवर्नमेंट ये सर्विसेज में प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट है एम्प्लॉयमेंट सर्विसेज, मनरेगा या और भी सारे एम्प्लॉयमेंट सर्विसेज है जो गवर्नमेंट हमें प्रोवाइड कराती रहती है समय समय पे। हॉस्पिटल्स हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स आप देखो कि घर के आसपास आपके कोई ना कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल ज़रूर होगा। आप एग्जाम्पल ले सकते हो एम्स का, All India Institutes of Medical Science. Next है मिलिट्री सर्विसेज, आप नेवी, आर्मी, एयरफोर्स ये आप देखो मिलिट्री सर्विसेज है। पुलिस एंड फायर डिपार्टमेंट्स है, लोकल पुलिस जो आपके घर के आसपास हैं वो लोकल पुलिस है, फायर डिपार्टमेंट्स है, कहीं आग लग जाती है तो गवर्नमेंट फायर डिपार्टमेंट्स की भी सर्विस आपको देती है। पोस्टल सर्विसेज हैं, पोस्ट ऑफिस आप सभी के घर के आसपास ही होगा, आप देखते होंगे जब भी आपको पासपोर्ट आएगा, आपका डीएल आएगा, या सपोज कर लो जॉब का लेटर आ रहा है, हालांकि जॉब का लेटर तो आज के टाइम पे पोस्ट ऑफिस से नहीं आता है, बट ज़्यादातर जो सर्विसेज हैं आपका एटीएम कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, या फिर कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है तो वो पोस्ट ऑफिस के थ्रू आता है। तो पोस्टल सर्विसेज भी गवर्नमेंट प्रोवाइड कराती है। स्कूल्स है, गवर्नमेंट स्कूल भी आप देख सकते हो कि आपके घर के आसपास होगा। अब बात करते हैं नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस। अब कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि प्रॉफिट अर्न करने के लिए तो नहीं बनाई गई है, बट वो भी सर्विसेज देती हैं। ज़्यादातर जो ऑर्गेनाइजेशन है वो प्राइवेट हैं, बट कुछ केसेस में गवर्नमेंट भी हैं जो कि नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं। पहला है म्यूजियम्स। आप देखो नेशनल म्यूजियम दिल्ली जो कि 2 लाख आर्टिफैक्ट्स अपने पास रखा है, ranging from the pre historic to modern age, ठीक है, तो वो बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स वहाँ पे रखे गए हैं। नेक्स्ट है चैरिटीज़ एंड फाउंडेशंस। आपने बीइंग ह्यूमन फाउंडेशन के बारे में सुना होगा जो कि एजुकेशन और हेल्थ केयर प्रोवाइड कराता है। इसके अलावा आपने गेट फाउंडेशन सुना होगा जो कि बिल गेट्स का है, गेट फाउंडेशन जो कि पावर्टी, डिजीज़ और इनइक्विटी के लिए काम करता है। नेक्स्ट है चर्चेस, चाहे मंदिर हो, मस्जिद हो या कोई चर्च हो, ये भी एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं। मैं जो कि मैं बनारस से बिलोंग करता हूँ, तो बनारस में एक फेमस चर्च है, सेंट थॉमस चर्च।
जो लोग बनारस से होंगे उनको पता होगा, ये गोदौलिया वाराणसी में है। कॉलेजेस की बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जिनको ऐसा कहा जाता है कि वो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और बहुत सारे ऐसे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं। हालांकि इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो आज के टाइम पे कॉलेज और हॉस्पिटल, स्पेशली जो प्राइवेट कॉलेज और हॉस्पिटल्स हैं, उन्हें हम ये नहीं कह सकते कि नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस है। हालांकि इन्हें इस कैटेगरी में रखा ज़रूर जाता है। अब बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि प्रॉफिट अर्न करने के लिए ही काम करते हैं, वो भी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जैसे एयरलाइंस, मैंने आपको पहले ही बताया एयरलाइंस, बैंक्स के बारे में। इसी तरीके के इंश्योरेंस कंपनी भी हैं, जैसे आपने एल आई सी के बारे में सुना होगा, रिलायंस जनरल इंश्योरेंस के बारे में सुना होगा, भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के बारे में सुना होगा। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं इंश्योरेंस कंपनी के। नेक्स्ट है कंसल्टिंग फर्म्स। आपने टी सी एस के बारे में सुना होगा, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, या फिर बी सी जी मैट्रिक्स के बारे में सुना होगा। बी सी जी का मतलब क्या है? द बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ये बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप है। इसके अलावा entertainment and telecommunications company. Entertainment में आपने देखा है रेड चिली एंटरटेनमेंट। टेलीकम्युनिकेशंस कंपनी में आपने जियो एयरटेल का एग्जांपल देख लिया है। रियल एस्टेट फर्म्स हैं, जैसे बहुत ही एक कॉमन एग्जांपल है डीएलएफ लिमिटेड का, दिल्ली लैंड एंड फाइनेंस। इसके अलावा गोदरेज प्रॉपर्टीज़ है, प्रेस्टीज ग्रुप है, शोभा लिमिटेड है। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो कि रियल एस्टेट फर्म्स हैं, तो उसको भी आप देख सकते हो जो सर्विसेज प्रोवाइड कराती हैं। अब बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ सर्विस, कि सर्विस की कौन-कौन सी विशेषताएं हो सकती हैं। फर्स्ट है इनटेंजिबिलिटी। टेंजिबिलिटी का क्या मतलब है? जिसे हम देख सकते हैं, टच कर सकते हैं। इनटेंजिबिलिटी का क्या मतलब है? जिसे हम देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे कैच क्या है? बिफोर परचेज। बिफोर परचेज आप ये नहीं कर सकते, आफ्टर परचेज हो सकता है, आप देख सकते हो, टेस्ट भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आज के टाइम पे आप देख रहे हो कि बहुत सारे फीमेल जो एक्ट्रेस हैं वो कॉस्मेटिक सर्जरी करा रहे हैं। कॉस्मेटिक सर्जरी, तो जब तक आप ये सर्जरी कराओगे नहीं तब तक आप उसको देख नहीं सकते। तो इनटेंजिबिलिटी का मतलब है can not be seen, tested, felt, heard और स्मेल्ड बिफोर परचेज। एक और एग्जांपल आप ले सकते हैं, you can not test the food before the payment. जब तक आप पेमेंट नहीं करोगे तब तक आप फूड को टेस्ट भी नहीं कर सकते हैं। जैसे जोमेटो से आप ऑर्डर नहीं करोगे तो आप उसको टेस्ट कैसे करोगे।
नेक्स्ट है वेरिएबिलिटी। वेरिएबिलिटी का मतलब क्या है कि जो सर्विसेज है वो वेरी कर सकता है, डिफरेंट हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि जो सर्विसेज हैं वो डिपेंड करता है पर्सन पे या सर्विस प्रोवाइडर पे। अब इस तरीके से भी कह सकते हैं कि क्वालिटी ऑफ सर्विसेज में vary because it depends on who provides you service, कौन लोग आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप जो भी रेगुलर बार्बर से बाल कटवा रहे होगे, अगर वो ना हो कभी और उसकी जगह कोई दूसरा बंदा हो जो आपका बाल काट रहा हो, तो आप देख सकते हो कि जो सर्विस है वो वेरी कर रही है, आप हो सकता है सेटिस्फाइड ना हो वहाँ पे। तो ये था वेरिएबिलिटी। थर्ड है इनसेपरेबिलिटी। सेपरेबिलिटी का क्या मतलब है? जिसे सेपरेट किया जा सकता है, यानी अलग किया जा सकता हो। इनसेपरेबिलिटी का मतलब क्या है? जिसे अलग नहीं किया जा सकता। तो इनसेपरेबिलिटी का क्या मतलब है कि service can not be separated from their providers whether the producers are people. ये ध्यान रखो कि चाहे वो सर्विस प्रोवाइडर पीपल हो चाहे मशीन, आप उसे अलग नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, अगर आप बाल कटाने के लिए जा रहे हो तो आप बार्बर को अलग नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप उसे अलग करोगे तो आप सर्विस ले ही नहीं पाओगे। तो ये है इनसेपरेबिलिटी। लास्ट है पेरिशेबिलिटी। पेरिशेबिलिटी का क्या मतलब है कि जो जल्द ही ख़त्म हो जाता हो। अब सर्विस की एक कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि आप सर्विस को एक पॉइंट ऑफ टाइम के लिए ही लेते हो। पॉइंट ऑफ टाइम का क्या मतलब है कि फॉर एग्जांपल, अगर आपने मूवी टिकट बुक किया है नाइन थर्टी पी एम का, आज के तारीख में आपने रात का साढ़े नौ का मूवी टिकट बुक कर लिया है, तो क्या आप इसे नेक्स्ट डे जाके देख सकते हैं? नहीं देख सकते। फॉर एग्जांपल, आपने आठ सितंबर के लिए टिकट बुक की, आपने फ्लाइट की टिकट बुक की फ्रॉम वाराणसी टू दिल्ली, तो क्या आप नौ तारीख को जा सकते हैं? नहीं जा सकते, क्योंकि आपको जो सर्विस दी गई है वो एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के लिए है। अगर आप उस टाइम को एग्जिट कर देते हैं तो आप उसको कंज्यूम नहीं कर सकते। कई बार आपने देखा होगा कि जो डॉक्टर हैं अपॉइंटमेंट का चार्ज लेते हैं। सपोज कर लो कि आज तारीख है तीस दिसंबर दो हज़ार बाईस, सपोज कर लो कि आज तीस दिसंबर दो हज़ार बाईस है और आज के डेट में मैंने डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लिया। अगर मैं आज नहीं जाता हूँ तो क्या ये मेरा अपॉइंटमेंट जो फीस है वो मुझे वापस मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आपकी जो सर्विस है वो पेरिश हो चुकी है, वो डिस्ट्रॉय हो चुकी है। आपको एक पर्टिकुलर टाइम के लिए ही बुलाया गया था, अगर आप उस पर्टिकुलर टाइम पे नहीं पहुंचोगे तो वो आपसे चार्ज कर लेंगे। तो ये चार इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, इसको ध्यान से पढ़ लेना। अब बात करते हैं marketing strategy for the service firm. यहाँ पे ध्यान रखना कि Marketing Strategy जो है वो हम सर्विस फर्म के लिए बना रहे हैं। तो एक जो सर्विस फर्म है वो किस तरीके से प्रॉफिट जनरेट करती है, उसकी क्या स्ट्रैटेजी है, ये हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो एक स्ट्रैटेजी दी गई है the service profit chain strategy.
सर्विस प्रॉफिट चेन स्ट्रैटेजी क्या कहती है कि कंपनी का मेन जो एम है वो क्या करना है, प्रॉफिट्स अर्न करना है। तो प्रॉफिट अर्न करने के लिए वो दो चीज़ों पे फोकस करती है। फर्स्ट, कस्टमर। आप सभी को पता है कि कस्टमर किंग है, तो कस्टमर को तो सबसे पहले ध्यान रखना होगा। दूसरा, एम्प्लॉयज़। मैंने आपको बताया था कि जो पीपल हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो most integral part of marketing mix है फॉर द सर्विसेज। तो अगर एम्प्लॉयज़ को भी अगर हम खुश नहीं रखें तो हम प्रॉफिट जनरेट नहीं कर सकते। और सर्विस प्रॉफिट चेन जो स्ट्रैटेजी है उसमें हम यही करते हैं कि कस्टमर्स का ध्यान रखते हैं, उसे जो सेटिस्फैक्शन है उसका वो ज़रूर हम ध्यान रखते हैं कि वो कस्टमर सेटिस्फैक्शन उसको मिले, क्योंकि कस्टमर सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगा तो वो बार-बार रिपीट परचेस नहीं करने वाला। एक एग्जांपल से ये मैं सर्विस प्रॉफिट चेन है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। फॉर एग्जांपल बारबेक्यू का एग्जांपल ले लेते हैं, बारबेक्यू नेशन। मुझे पता नहीं है कि आप में से कितने लोग बारबेक्यू नेशन गए हो, बट अगर नहीं गए हो तो ज़रूर जाओ, एक बार एक्सपीरियंस लो। और जो लोग गए हैं वो रिलेट कर पाएंगे मेरे इस एग्जांपल से कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी मैंने आपको बताया कि जो सर्विस प्रॉफिट चेन जो स्ट्रैटेजी है वो ये कहती है कि हमें कस्टमर सेटिस्फैक्शन के थ्रू और एम्प्लॉयज़ का ध्यान रख के प्रॉफिट को जनरेट करना है। तो इस एक चेन बना जाती है, ठीक है, एक सीक्वेंस है। अगर इस सीक्वेंस को अगर फॉलो करते हैं तो प्रॉफिट जनरेट किया जा सकता है। तो यहाँ पे पांच इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं। यहाँ पे देखो, first, second, third, fourth, fifth, ये पांचों लिंक्स ज़रूरी। फर्स्ट है internal service quality. Internal service quality का क्या मतलब है? विद इन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इंटरनल सर्विस क्वालिटी आपको इन्हेंस करना है, बढ़ाना है। कैसे बढ़ाना है? सबसे पहले जो भी सर्विस प्रोवाइड करने वाला बंदा है, यहाँ पे हम एम्प्लॉय की बात कर रहे हैं। जैसे बारबेक्यू में आप जाते हो तो आपको कोई एक इंडिविजुअल जो है वो आपको ग्रीट करता है, आपको बैठाता है, बहुत अच्छे तरीके से बात करता है। तो जो मैनेजमेंट है वो सुपीरियर एम्प्लॉय का सिलेक्शन करता है, उसे प्रॉपर ट्रेनिंग देता है, उसे एक क्वालिटी वर्क एनवायरनमेंट देता है और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट प्रोवाइड करता है। तो इससे इंटरनल सर्विस क्वालिटी इन्हेंस हो जाती है। अब इंटरनल सर्विस क्वालिटी इन्हेंस हो गई तो उससे क्या होगा? Satisfied and productive service employee. अगर आपने एम्प्लॉय को बैक किया है, उसको सपोर्ट दिया है, उसको प्रॉपर ट्रेनिंग दिया है, उसको अच्छा एनवायरनमेंट दे रहे हो, तो उससे क्या होगा, जो भी आपका एम्प्लॉय है वो ज़्यादा सेटिस्फाइड होगा, लॉयल होगा, हार्ड वर्किंग होगा। उससे क्या होगा, ग्रेटर सर्विस वैल्यू, ज़्यादा सेटिस्फाइड एम्प्लॉय होगा तो उससे क्या होगा कि वो ज़्यादा effective, efficient customer value create करेगा, काफ़ी इंगेजमेंट क्रिएट करेगा और सर्विस जो डिलीवरी है वो भी अच्छा देगा।
उसका रिजल्ट क्या होगा? Satisfied and loyal customers. जब इतनी सारी चीज़ें अच्छा कस्टमर को मिलेगा, यानी कस्टमर वैल्यू क्रिएशन होगा, कस्टमर को अच्छे तरीके से ग्रीट किया जाएगा, उनको बार बार जाके पूछा जाएगा कि सर आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। जब उनको इतनी सारी सर्विसेज मिलेंगी तो जो कस्टमर है वो भी सेटिस्फाइड होगा और वो लॉयल हो जाएगा एक टाइम के बाद। लॉयल होने के बाद क्या करेगा, वो रिपीट परचेज करना स्टार्ट कर देगा। और सिर्फ यही नहीं, वो अपने जो भी कस्टमर्स हैं और वो अपने फ्रेंड्स को भी रेफ़र करने लगेगा। नेक्स्ट क्या होगा, healthy service profit and growth. जब फर्म अच्छी परफॉर्मेंस देगी तो सुपीरियर सर्विसेज के थ्रू वो प्रॉफिट जनरेट करना स्टार्ट कर देगी। तो ये फाइव लिंक्स था, ये इंपॉर्टेंट है, ये फाइव लिंक्स हैं of the service profit chain strategy, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी एक बार डिटेल में देख लेना। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ Service Marketing कि Service Marketing कितने तरीके की है। तो तीन तरीके की Service Marketing है। फर्स्ट है इंटरनल मार्केटिंग, सेकंड है इंटरैक्टिव मार्केटिंग और थर्ड है एक्सटर्नल मार्केटिंग। इंटरनल मार्केटिंग का क्या मतलब है? विद इन ऑर्गेनाइजेशन। इसमें हम कंपनी और एम्प्लॉयज़ के बीच में रिलेशनशिप की बात करते हैं। इंटरैक्टिव मार्केटिंग का क्या मतलब है कि इंटरैक्शन। अब इंटरैक्शन कस्टमर से कौन करेगा? एम्प्लॉय करेगा। तो एम्प्लॉयज़ और कस्टमर के बीच में रिलेशनशिप हम पढ़ते हैं इंटरैक्ट इंटरैक्टिव मार्केटिंग के अंतर्गत। तीसरा होता है एक्सटर्नल मार्केटिंग, यानी कि आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन। इसमें हम रिलेशनशिप बात करते हैं कंपनी और कस्टमर्स की, और डिटेल में मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं इंटरनल मार्केटिंग की, यानी with in organisation. With in organisation हम क्या करते हैं कि हम एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयज़ और कंपनी के बीच में रिलेशनशिप की बात करते हैं। इसमें क्या होता है कि कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को किस तरीके से मोटिवेट करता है कि वो किस तरीके से काम करें, इसके अलावा किस तरीके से वो सपोर्ट करता है कि आप एक टीम में काम करो, आप एक टीम में काम करो। इंटरैक्टिव मार्केटिंग का क्या मतलब है कि जब एक कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करता है, उसको बैक करता है, उसको सपोर्ट करता है कि आप काम करो, हम हैं, आप एक टीम की तरह काम करो, तो ये इंटरनल मार्केटिंग का पार्ट है।
नेक्स्ट है इंटरैक्टिव मार्केटिंग। इंटरैक्टिव मार्केटिंग में ये कहा गया कि जो भी एम्प्लॉयज़ हैं और कस्टमर्स हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो सर्विस है वो को क्रिएट की जाती है एम्प्लॉय के द्वारा और कस्टमर्स के द्वारा, दोनों लोग के द्वारा साथ में सर्विस को क्रिएट की जाती है, साथ में सर्विस का क्रिएशन होता है। मैंने आपको बताया था कि आप कस्टमर हो और बार बार क्या है, एम्प्लॉय है, तो अगर आप साथ में इंटरैक्ट नहीं करोगे, आपको किस तरीके का हेयर कट चाहिए, आपकी क्या प्रॉब्लम है, आप जब तक उसको अच्छे तरीके से नहीं बताओगे, आप दोनों के बीच में जब तक एक अच्छा कम्युनिकेशन नहीं होगा, इंटरैक्शन नहीं होगा, तब तक ये जो सर्विस का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो इसलिए कहा जाता है कि जो भी एम्प्लॉय हैं उनके पास मास्टरी होनी चाहिए ऑफ इंटरैक्टिव मार्केटिंग स्किल्स। ठीक है, उनके पास एक मास्टरी होनी चाहिए किस तरीके से उनको बात करना है, किस तरीके से प्रॉब्लम्स को समझना है, ये सारी चीज़ें इंटरैक्टिव मार्केटिंग के अंतर्गत आती हैं। अब बात करते हैं एक्सटर्नल मार्केटिंग की। It is the action of selling services by adopting major marketing task. ये क्या है? एक्शन ऑफ सेलिंग सर्विसेज, किस तरीके से आप सर्विसेज को सेल करते हो by adopting three major marketing task. किस तरीके से आप सेल्स को बढ़ा सकते हो? फर्स्ट है सर्विस डिफ्रेंसिएशन। आप सर्विस को अपने कॉम्पिटिटर से किस तरीके से डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, यानी किस तरीके से आपका जो सर्विस है वो दूसरों से डिफरेंट है। नेक्स्ट है सर्विस क्वालिटी। सर्विस क्वालिटी को आप इन्हेंस करके सेल्स को बढ़ा सकते हो। सर्विस प्रोडक्टिविटी, सर्विस प्रोडक्टिविटी को आप इंक्रीज करके भी सेल्स बढ़ा सकते हो। ध्यान रखना, एक्सटर्नल मार्केटिंग में रिलेशनशिप होता है कंपनी और कस्टमर के बीच में। सबसे पहले बात करते हैं मैनेजिंग सर्विस डिफ्रेंसिएशन, यानी कि आपकी जो सर्विस है आपके कॉम्पिटिटर से किस तरीके से डिफरेंट है, अलग है। तो सर्विस डिफ्रेंसिएशन के लिए हम तीन चीज़ों पर फोकस करते हैं। फर्स्ट है ऑफ़र, जो हम ऑफ़र कस्टमर को दे रहे हैं वो अलग कर सकते हैं। दूसरा डिलीवरी, डिलीवरी भी हम अलग कर सकते हैं। और इमेज, इमेज भी कंपनी का अलग कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ऑफ़र की, कि किस तरीके से हम अलग ऑफ़र दे सकते हैं। एक इनोवेटिव फीचर्स के द्वारा हम अपना ऑफ़र अलग कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, कभी आप एप्पल के शोरूम में गए होगे तो वहाँ पे आप देखोगे कि एक जीनियस बार होता है, मतलब एक टेबल होता है जहाँ पे जो टेक्निकल सपोर्ट की टीम होती है वो होती है। जैसे ही आप वहाँ जाते हो आपको वेलकम करते हैं और आपको एक तरीके से फ्री वर्कशॉप होस्ट करते हैं आपको, मतलब चाहे वो आईफोन हो, आईपैड हो, मैकबुक हो, कोई भी प्रोडक्ट हो एप्पल का, वो आपको शोकेस कराते हैं, आपको बताते हैं कि कैसे इसको यूज़ करना है, क्या-क्या फीचर्स हैं। तो आप हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस आपको मिल जाता है, आप डायरेक्टली जाके वहाँ पर देख सकते हो। जबकि ज़्यादातर जो कंपनियाँ हैं वो इस तरीके से आपको यूज़ करने नहीं देती हैं। तो ये एक ऑफ़र डिफ्रेंसिएशन हो गया।
नेक्स्ट है डिलीवरी। बहुत सारी ऐसी ग्रोसरी चेन्स हैं आज के टाइम पे जो कि आपको कहते हैं कि भाई आप ऑनलाइन शॉपिंग कर लो और हम आपका जो भी Product है, जो भी आपकी शॉपिंग है, वो आपको घर पहुंचा देंगे। यानी आपने ऑर्डर ऑनलाइन दे दिया और आपका सामान घर पे डिलीवर हो गया। आपको खुद जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है, आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सब झंझट ख़त्म। तो आप डिलीवरी को भी चेंज करके आप सेल्स को बढ़ा सकते हो। नेक्स्ट है इमेजेस। कंपनी कई बार क्या करती है, अपने इमेजेस को अलग रखती हैं दूसरे कंपनी से, चाहे वो सिंबल्स के फॉर्म में हो चाहे ब्रांडिंग के फॉर्म में हो। जैसे एप्पल में देखो हाफ कट एप्पल है, आधा कटा हुआ सेब है। इसी तरीके से आप ट्विटर का भी देख सकते हो, ट्विटर बर्ड है। मैकडोनल्ड का आप देख सकते हो एक गोल्डन आर्च बन के आता है। तो ये है सर्विस डिफ्रेंसिएशन बाय इमेजेस। अब बात करते हैं मैनेजिंग सर्विस क्वालिटी, किस तरीके से आप सर्विस क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हो। अब देखो सर्विस क्वालिटी को इन्हेंस तो किया जा सकता है पर उसका मेजरमेंट नहीं है। कोई एक मेजरमेंट, एक जो परफेक्ट मेजरमेंट है वो कोई मेजरमेंट नहीं है कि आप इस मेजरमेंट से सर्विस की क्वालिटी को मेजर कर सकते हो। यहाँ पे लिखा गया है कि unfortunately service quality is harder to define and जज than product quality. Product की क्वालिटी आप जज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपने एक हेयर ड्रायर परचेज किया, आप चार लोग को दिखा के पूछ सकते हो, जो भी लोग रेगुलर यूज़र हैं हेयर ड्रायर के, वो आपको परफेक्ट रिव्यू दे सकते हैं। बट अगर आपने एक बार हेयर कट करवा लिया है तो दस लोगों से आप पूछोगे तो दस लोग अलग अपनी राय देंगे, क्योंकि ये सब्जेक्टिव मैटर है। तो ज़्यादातर लोग अपनी अपनी इंडिविजुअल राय वहाँ पे आपके सामने रखेंगे। तो सर्विस की क्वालिटी को मेजर करना काफ़ी कठिन है। हालांकि एक पॉइंट बताया गया है जिसमें ये कहा गया है कि जो कस्टमर रिटेंशन है उससे शायद आप पता कर सकते हो कि सर्विस की जो क्वालिटी है वो कैसी है। तो सर्विस की क्वालिटी को कैसे इन्हेंस कर सकते हैं? कस्टमर सेटिस्फैक्शन के थ्रू, कस्टमर फीडबैक के थ्रू कि कस्टमर क्या कहते हैं आपके सर्विसेज के बारे में, आ, क्या वो सर्विस बार-बार लेते हैं या नहीं लेते हैं। तो ऐसे आप सर्विस क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हैं। नेक्स्ट है मैनेजिंग सर्विस प्रोडक्टिविटी। आप प्रोडक्टिविटी को भी इंक्रीज़ करके सेल्स को बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ा सकते हैं? आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। जैसे जापान में एक सुशी रेस्टोरेंट है जो कि फुल्ली ऑटोमेटिक है। यहाँ पे ध्यान रखना, आर्टिकल का कटआउट है, ये वो रेस्टोरेंट है जहाँ पे फुल्ली ऑटोमेटिक है, यहाँ पे कोई भी ह्यूमंस नहीं है। हालांकि होंगे बट ह्यूमन इंटरेक्शन जो कस्टमर के साथ है वो नहीं होता है। तो टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल करके प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जा सकता है। अब वापस से क्वेश्चन पे आते हैं। वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे पूछा था कि इनमें से कौन सा सर्विस का कैरेक्टरिस्टिक्स है।
इनटेंजिबिलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स है, मैंने आपको बताया था, कॉस्मेटिक सर्जरी का एग्जांपल दिया था कि जब तक आप सर्विस परचेज नहीं कर लेते हो तब तक आप उसको देख भी नहीं सकते। इनसेपरेबिलिटी, जिसको सेपरेट नहीं किया जा सकता हो, आप सर्विस प्रोवाइडर को सेपरेट नहीं कर सकते। मैंने आपको बार्बर का एग्जांपल दिया था कि अगर बार्बर को ही अलग कर दोगे तो सर्विस ही कंप्लीट नहीं होगी। नेक्स्ट है वेरिएबिलिटी। वेरिएबिलिटी का मतलब है सर्विस क्वालिटी में वेरी, ठीक है, डिपेंड्स कि कौन सर्विस आपको प्रोवाइड कर रहा है, ये सर्विस जो है क्वालिटी अलग-अलग हो सकती है। नेक्स्ट है पेरिशेबिलिटी। सर्विस को आप स्टोर नहीं कर सकते हैं फ्यूचर के लिए, एक पर्टिकुलर टाइम पे वो सर्विस आपको मिलती है। जैसे मैंने आपको बताया था कि टिकट अगर आपने 9 बजे का बुक किया है तो आप नेक्स्ट डे नहीं जा सकते। अगर आपने डॉक्टर का अपॉइंटमेंट बुक कर लिया है और आप नहीं गए तो वो अपॉइंटमेंट का जो फीस है वो भी चला जाएगा। तो ये चारों जो है वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ऑफ सर्विस। तो यहाँ पे तीनों जो ऑप्शंस हैं वो गलत हैं, तीनों में से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, तो लास्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो इस दिए गए नंबर पे हमें WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं। लेक्चर का पीडीएफ परचेस करना चाहते हैं तो भी यहाँ पे हमें कांटेक्ट करके बता सकते हैं। तो ये था Service Marketing, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आपका अगर कोई फीडबैक है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बता दीजिए। Thank you.